करेमा भगतों का कल्यान सचे मन से जो भी आए देती है मरतान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान जम्म में कटरा नगरी बड़ी ही पावन सुथरी भक्त इक मा का वहाँ पर था जिसका नाम सिरी धर भक्ति इक मा का वहाँ पर था जिसका नाम सिरी धर बोलिये स्री वैश्नो मैया की जै भक्तों आज हम आपको मा वैश्नो देवी की कथा सुनाते हैं कि कैसे माता रानी अपने भक्तों की प्रात्ना सुनकर उनके सभी कष्ट दूर कर देती है माता को जो भी भक्त सच्चे मन से याद करता है माता रानी उनकी पुकार सुनकर जरूर आती है और सब इक्षाएं पूर करती है करे वो मा की पूझा नहीं कोई काम था दूजा भक्त वो बड़ा ही निर्धन फिर भी कर कन्या पूझन लेकिन स्रीधर के घर में ना थी कोई संतान करेमा भगतों का कल्यान बात स्रीधर की सुनकर माने सपने में आकर बोली की मत करो चिंता होगी सब पूरण इक्षा तो भक्तों इस तरह भक्त स्रीधर हर रोज सुबह सवेरे उठकर असनान आदि करके मा की पूझा पाठ करता और समय समय पर कन्याओं को भोजन करवाता लेकिन भक्त स्रीधर को एक ही चिंता सताय जाती कि मेरा वंस कैसे चलेगा एक दिन पूझा अर्चना के बाद भक्त स्रीधर मां से विंती करने लगा कि मां मैं सच्चे मन से आपकी भत्ती करता हूँ क्या मैं इसी तरह बदहाली में रहूंगा और मेरा वंस चलेगा के नहीं लगाओ एक भंडारा बुलाओ गाओ कुसारा जो भी कोई मिलता जाए वो भोजन करने आए कह स्रीधर को इतना मां हो गई अंतर ध्यान करेमा भक्तों का कल्यान करेमा भक्तों का कल्यान नाम मेरा भैरोनात है तुम्हें क्या नहीं ग्यात है नहीं यहां हम है अकेले है मेरे से कुड़ चेले भक्तों जब सुबह स्रीधर की आखें खुली तो उसने सोचा कि मां ये जो आपका आदेस है मैं कैसे पूरा करूंगा मैं तो इतना निर्धन हूँ ये कैसे हूँ पाएगा फिर हर रोज की तरह उसने मां की पूजा अर्चना की और मां का आदेस मान कर गाउं की ओर चल दिया जो भी मिलता उससे कहता कि कल मेरी कुटिया में माता का भंडारा है और रास्ते में भैरोनात का डेरा पड़ता था उसने उसे भी नियोता दिया उसकी बात सुनकर भैरो बोले नाम मेरा भैरोनात है तुम्हें क्या नहीं ग्यात है नहीं यहां हम है अकेले है मेरे सैकड़ो चेले सभी वो साथ में आए और सब भोजन खाए ना इतना खर्म तेरे अन तुम तो बड़े हो निरधन लोट जवाब इसे अब भी स्रीधर वहत लो मेरी मान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान जो अगला दिन फिर आधा मेरी मान कर दो जब दान मा कथा खेल ही न्यारा भरा है सब भंडारा मा कथा खेल ही न्यारा भरा है सब भंडारा तो भक्तों बोलिये श्री वैशनों मैया की जै बाबा भैरोनात की बाते सुनकर श्रीधर पंडित ने हाथ जोड़कर सारी बाते बताई और कहने लगे कि माता के आदेश से मैं भंडारा लगा रहा हूं तो भैरोनात ने सोचा कि देखते हैं क्या सच में श्रीधर को कोई कन्या दिखाई दी अगर ऐसा है तो देखा जाए के ऐसी कौन सी सकती है जिसके दम पर श्रीधर पंडित भंडारा लगा रहा है और भैरोनात ने भंडारे में आने की हामी भर ली हलवा पूरी मिठाई सबने भर पेट है खाई कन्या बड़ी ही सुन्दर बाट रह सबको जाकर उस कन्या की तरफ गया जब भैरो जी का धान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान मैंन भोजन ये जब आ खाई खाऊं पीने को मदिरा चाहूं नहीं भोजने चाहिए खाने को मान से लाएए भक्तों भक्त श्रीधर ने देखा कि सुबह सब भंडारा तयार हो गया वो बड़ा ही प्रसन हुआ सब ग्रामवासी आ गये भक्त सबको बड़े प्रेम और आदर भाव से भंडारा खिलाने लगे एक बड़ी ही अद्भुत कन्या सबको भोजन करा रही थी बाबा भैरोनात की उस कन्या पर नजर पड़ी तो उसने सोचा कि चरूर इस कन्या में कोई सकती है वो कन्या से कहने लगे बोलिये जान लो तुम बात मेरी मान लो तुम लाजना तुमको आए साथ वो क्यों क्यों लजाए हाथ पकड़ना चाहा कन्या हो गई अंतर ध्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान ऐसे न लोट के जाऊ तुम्हें मैं खोज हिलाऊ छुपो चाहे कहीं भी जाके डूड लूगा मैं आके छुपो चाहे कहीं भी जाके डूड लूगा मैं आके भक्तों भैरों ने सोचा कि जरूर इस कन्या में कोई खास बात है क्यों ना इसकी परिक्षा ली जाए इसलिए उन्होंने कन्या से कहा कि हे कन्या हमें ये भोजन नहीं करना हमें मास और मदिरा सेवन करना है तो कन्या कहने लगी बाबा ये वैश्नो भंडारा है साधू होकर मांस और मदिरा की मांग कर रहे हो कैसे साधू हो तुम भैरों को कन्या की बात पर क्रोध आ गया और उठकर जैसे ही कन्या का हाथ पकड़ना चाहा कन्या ओजल हो गई भैरों ने अपने तपोबल से देखा कि कन्या त्रिकूट परबत की ओर चली गई तो उसके पीछे लग गए तो माता ने गुफा में अपने आप को छुपा लिया और भैरों कहने लगे पास गुफा के आया साधू एक उनको पाया बोला भैरों बच जाओ वक्त है लोट ही जाओ बात न मानी साधू की भैरों को थाया भिमान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का भगतों का करेमा भगतों का कि युक्त गाओ युद्स श्थाओ नहीं है तुला गुर्वीर को पाया बोला मेरा वारे सम्हालो कन्या को बाहर निकालो भत्तों भैरोनाथ ने उस साधु की एक बात ना मानी और उसको फटकार लगाते हुए गुफा में घुशने लगा माता ने सोचा की भैरो बड़ा ही अनाडी है तो अपने त्रिसूल से गुफा के पिछले भाग में से रस्ता बना कर निकल गए और त्रिकूट परबत की चोटी पर जाकर फिर से एक गुफा में जाकर बैठ गई लेकिन भैरोनाथ ने जिदना छोड़ी और खोजते हुए वहीं पहुँच गया और देखा कि गुफा द्वार पे लांगुर वीर पहरे पे बैठे हैं जो लांगुर को ललकारा मिला है जवाब करारा जो भैरो पड़ गया भारी आई फिर मा की बारी माता ने वध करने को तिर सूल लिया है तान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान बोला है मरता वारानी मेरी थी ये नादानी तुम्हें पहचान न पाया गर्वने है भरमाया तुम्हें पहचान न पाया गर्वने हैं भरमाया भत्तों बोलिये वैश्णों मैया की जै जब माता ने देखा कि भैरोनाथ लांगूर वीर को हरा देगा तो खुद अश्ट भुजा रूप में आ गए और अपने तिर्सूल से भैरोनाथ की गर्दन पर वार कर दिया माता के वार से भैरोनाथ की गर्दन कटकर दूर जा गिरी तो भैरो को अपनी गलती का एहसास हुआ और मा से माफी मागने लगा मुझे तुम माफ कर दो ऐसा कोई मुझे को वर दो हो ना तब भंग ये मेरा चरन का दासम तेरा करुणा माई मात ने फिर भैरों को दिया वर दान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान जो मेरे द्वार प्याद वो दर तेरे भी जाए वर नदर सन उसके तू अधूरे माने जाए तो भगतों बोलिये श्री वैश्नो मैया की जैए भैरों के वचनों को सुनकर माता कहने लगी हे भैरोनात तुमने अपने तपोबल का गलत इस्तेमाल किया और अभिमान किये इसलिए मुझे तुम्हारा वध करना पड़ा अब तुम्हारा अभिमान दूर हो गया है इसलिए मैं तुम्हें माफ कर रही हूँ और जो तुम्हारा तप है वो व्यर्थ नहीं जाएगा आज के बाद जो भी मेरे दर्सन करने आएगा वो तुम्हारे दर्सन भी करेगा वरना उसे दर्सनों का फल प्रात नहीं होगा जो मा के दर है आना तो भैरों मंदिर जाना यात्रा तब हो पूरी भैरों दर्सन है जरूरी कही सुने ना पात ये तो मा का दिया वरतान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान पूरी हूई सब्भैक छाए ना स्रीधर फूल समाए सफल हुई भक्ती मेरी मा ये किरपा है तेरी भैरोनात को वर्दान देकर माता रात को स्रीधर पंडित के सपने में आती है और उन्हें भी वर्दान देती है कि है श्रीधर तुमने सच्चे मन से मेरी पूजा की है मैं तुम्हें वर्दान देती हुँ कि तुम्हारे घर में चार पुत्र होंगे और आज के बाद तुम्हारा वंस ही मेरा पूजा करेगा जय माता दिए जो करते सची भगती उसे मा देना सकती तेरे दर जो भी आए कभी ना खाली जाए अपने सचे भगतों पे ये करना मा एहसान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान करेमा भगतों का कल्यान ये तब से होता है जो इसका ध्यान लगाए ना ही रहता वो निर्धन ना ही कोई विपदा आए तो भगतों इस प्रकार स्रीधर भगत ने फर्यात की हे मातारानी जो भी भगत सच्चे मद्ध आए मन से तुम्हारी भगती करते हैं उनकी सब च्छाएं पूर करना अता भगतों सच्चे मन से माता की भगती करने वालों की सब च्छाएं माता पूरी करती है और युगों युगों से मा भगतों पे कृपा की बरसात कर रही है ये डियस पाल ने माना मा की महि मा को जाना ये तो मा तेरा करम है चली जो मेरी कलम है फोज सुरे से कुवर ना मैया ना इतना है ग्यान करे मा भगतों का कल्याई